तो आज मैं आपको एक ऐसा गेम प्ले बताने वाला हूँ जहां पर जो 101 का पूल गेम है उसमें मैं 99 पॉइंट तक फोज जाता हूँ उसके बाद क्या मैं वो गेम जीत पाता हूँ कि देखे आप ठीक है तो अभी जैसे कि पत्ते स्प्लेट होगा अभी देखो यह वाले रा जो करें मेर पास ठीक है जाहां पर मैं 2 का सेट भी बना सकता हूँ ठीक है और 6,8 का मैं जो कर यूपर सकता हूँ और यहां पर मेर पास जो इंवैलिट कार्ड है वो है डायमन ऑफ कुईन और हाट आफ सेवन तो अभी देखो अब यह भी देहन रखना है कि जो सामने जो प पत्ते उठा रहे हैं कौन से पत्ते फेक रहे हैं ठीक है अभी इसने मुझे क्लब ओफ किंग दे दिया जो मेरे को यूज हो गया ठीक है मेरे सीक्वेंस के लिए तो और मैंने जो ए था मेरा जो जो करता एस ठीक है वो मैंने यहाँ पे 6-8 में लगा दिया डाइमेंड के अब मेरे पास बचे है कितने पॉइंट्स 7 और 2 के 2 पत्ते वो मिला के हो गए हमारे पास 11 पॉइंट्स ठीक है अभी हम देखते है कि हमारे पास कौन से पत्ते आएगे कोशिश करना है कि जब भी आप कोई राउंड खेलो तो हमेशा ध्यान में रखो कि कोई भी कभी भी श भी खेल के आपका मतलब भी नहीं है अभी देखो मैंने यहां पर 7 of 8 पेका उसने नहीं उठा है बट वो बंदे ने 3 पेका था जो उसने open deck से उठा लिया अभी इन्होंने वेजा है 7 of 8 बट उसने open deck से नहीं उठा है यह सब भी हमें ध्यान रखना है हर राउंड में कोई क जो कर जो मैं अपने टू के सेट में यूज कर लेता हूं और मैं यहां पर शो कर देता हूं अभी देखते पॉइंट टेबल पर कोन कितने पर सबसे बिल्यों देखो इनके पास तीन जो करते पर इनके एक भी प्यूर सिक्वेंज नहीं था 54 पॉइंट से लॉस हो गए गलस इस एक बाद प्यूर सेट के लिए यूज कर सकता हूं फोर और फाइव मैं रखा हूं ताकि आगे कोई काड आए तो मैं इसको यूज कर सकता हूं बढ़ हम सोचेंगे यह गेम खेलेगे कि कि हमारा जो जोकर है वो हमारे प्यॉर पॉर कार्ट में यूज हो चुका है तो हमें सोचना ही कि हम यह गेम खेलेगे कि नहीं डिपेंट करता है कि अगर में पास एट आ गया स्पेड का तो मैं मेरे जोकर निकाल सकता हूं इक का आया एक का तो हमारे लिए इन्वेलिड है और हमारे जोकर भी फॉर कार्ड में यूज हो चुका है तो इसलिए मैं ड्रॉप कर देता हूं फिर मैं यह आगे वीडियो स्किप करके आपको बताता हूं ठीक है जो फॉर्स राण में बंदा जिनको 54 पॉइंट है उसी नहीं यह गेम मा रहा है ठीक है अभी देखते हैं हमारे पास कैसे काड आया है थर्ड राण में अभी पॉंचेबल पे अभी हम सेकेंड पे एक बंदा है जो छे पे ठीक है बाकी सब हमारे उपड़ी है यह ओपन काड से काड उता था यह सब चीज़ा हमेशा है आदक नहीं ओपन काड से जब काड उता है जब हुमारे पास जब उनके पास अल्रेटी सिक्वेंस बनी हो लवायाफ तो उनकी बन चुकी है तो हमें ध्यान से खेलना हम यहां पर हमेरे पास 4 काड एक सीक्वेंस भी है और 1 का का मैं सेड भी बना सकता हो तो मैं सोच रहा हूँ यह गेम खेल ले गए तो हम यह गेम खेल ले देखे तो मैं क्लोस्टेक से काड ऊदर है जहां पर से अगर धो है यहां बनाके एक खिर हमेशां याद रखो कि कभी प्रभी कोई भी गेम खेल रहे हो तो हमेशां याद रखो कि उसमें प्यूर सिक्वेंट हो और अगर pure second नहीं है आपका जोकर है 2-3 बड़ आप ये भी चेक करो कि उसके touch cards है की नहीं अगर touch cards है touch cards मानो जैसे कि 7-8 हो गया 6-5-6 हो गया 9-10 हो गया तो उसके आगे पीछे की पत्ते आने के chances हो सकते ठीक है तो हमेशा यहाद रखें आप अब यहाँ पर देखो यह एस मुझे मिल गया तो मैं डारेक्ट शो कर सकता हूँ है न है बड़ा भी हमारे पास अगर चलो मैं क्लब का एस और किंग अगर मैं जोकर ख्याद यूज कर सो और किसे में आभी शो मार दिया था हम 22 तो यह भी आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि कोई भी कौनसे भी राउंड में शो मार सकता है तो अभी देखो एक का तो है बट वह एक का हमेरे पास है और वह एक का हमको अभी यूज नहीं है तो हम नहीं उठाते है वह एक का तब मैं यहाँ पर सोच रहो कि मैं फेकू कि मैंने एको इसलिए फेका कि मैंने सैट ब्रेक किया लेकिन बट यहाँ पे मेरे को अभी ज्यादा चांसे से कत्ते आने कि क्योंकि हाँ पर में पास द्रॉप लूस हो जाएगा समझ रहो ना तो हमेशे ये भी ध्यान रखना है तो हम अगर इस राउंड में पत्ते नहीं आएंगे अच्छे तो हम एक बड़ा पत्ता निकाल देगा ताकि हम पॉइंटेबल पे नीचे रहे क्योंकि जादा पॉइंट आधे जादा रिक्स लेकर खेलोगे जादा पॉइंट क्योंकि मैंने हमेशे बोला है कि 20 पॉइंट रखके खेलना है अगर उससे उपर जा रहे हो तो वह राउंड खेलके मतलब ही नहीं है जो भी देखते हैं शायद इसका नेट चले गए तो इसलिए पत्ते उटा नहीं रहे हैं अब यहां पाइनली उटा है इन्होंने पत्ते अभी इन्होंने डाला है स्पेड ऑफ एट जो हमारे उट यूज नहीं है तो हम क्लोज जैक से काट उटा जापर हमको निकलता है सिक्स अब देखो अब मैं यहां पर सोच रहा हूँ कि मैं अपना पत्ते ब्रेक कर दू क्योंकि मुझे 20 पॉइंट के नीचे रहना है तो हमने यहां पर हमारे सीक्व अगर हम 18 पॉइंट से हरी भी तो हमारे पास ड्रॉप बचता है हम 20 से ज्यादा नहीं पॉइंट से रहे हैं तो यहां पर यह बंदा को ज्यादा ही टाइम लगा रहा है मैं भी यह दो टेबल पे एक साथ खेर रहा है या तो फिर इसका इंटरनेट भी के देखो अभी हमने यहां पर पॉइंट से कम कर दिया है बट हमको यह भी तो कोशिश करना है कि शो मानने है राइट तो अभी देखते देखो अभी हम पर आजमें किंग आ जाता तो में किंग का सेड बना तो कुईन को फेक देता हूं अब यहां पर पॉइंट एबले कितने पॉइंट होगे आट है लेकिन यहां पर बंदा ओपन डेक से काल उठा लेता है अब हमार फोश एक वैलिट कार्ट ची अगर हमें कोई भी वैलिट कार्ट आगे जो दो यह अच्छे से मिलता है तो हम शो मार सकते हैं पर यहां पर यह बंदे ने ओपन से कार्ट उठाया था और इसने डेक् जोकर कितना था उनके पास मेरे गहल से दो जोकर था यह और सिक्वेंस एक भी नहीं है शायद इनके पास और यह देखो महाविर जैसे मैं तुमको बोला था हम में से 20 पॉइंट से नीचे रखना है अब उनके आस एक भी ड्रॉप नहीं बचाए हमारे पास अभी भी तीन ड्रॉप बचे अभी हमारे पास यहां पर एक अच्छे पत्ते नहीं आते तो हम ट्राइ करेंगे कि यह ड्र सेट्स नहीं बनेंगे तो हम यह गिम ड्रॉप करेंगे हैं कि मतलब नहीं और में यह वीडियो स्कीप करके आपको बताता हूं कि देखो क्या हो गया है यहां पर 82 वाले बंदे ने शो मार दियो कि अब भी हम पॉंटेबल पर सबसे नीचे नहीं हम सेकेंड नॉमर पर हमारे पास फोर काड़ आ जाता है लेकिंद जोकर नहीं आता है है यहां पर तो हम सोच रहां भी देखो तुम तो बोल रहों है हाँ पर टच काड लगे वे है तो खेलो बट नहीं यही तो मिस्ट करत तो अगर मैंने यहाँ पर खेल लिया और में को कोई कार्ड नहीं आया और मेरे बाद किसी ने शो मार रिया डेरेक्ट तो हम पूरा गेम से ही भार हो जाएगे इसलिए हमेशा ही चीज य याद रखना है फिकर अभी देखो यहाँ पर पॉिंटएबल देखो हम अभी भी हमारे पस एक ट्रॉप बचावा है तीन लोग के पास एक एक ड्रॉप बचावा है ने भी देखते हैं अभी हम रख कैसे काड़ाते है यहां पर हमारे पास जोकर आया है ठीक है और ओपन में भी जोकर है बट वो जो बंदा है 87 वाला उसने जोकर उठा लिया है तो में भी हाई चांस है पॉसिबिलिटी की वो गेम चीज सकता है तो हमें कोई रिक्स नहीं लेना इसे म फिखो हमारे पास है बट हमारे पार हाई कार्ट भी बहुत है पर प्यओर सिक्विएंस तो है पार म hä inconsistent कोशिश करो कि आप सिर्फ अपने पत्ते ना देखो जितने भी लोग खेल रहे हैं उनको एनलाइस करो उनको समझो उनका गेम समझो कि कोन कैसा खेल रहा है ठीक है तब ही आप इस गेम में मास्टर बन पाऊगे देखो अभी यहाँ पे पॉइंटेबल में कोई भार हुआ नहीं है देखते हैं यह महावीर इनको क्या पॉइंट्स आ है देखो अभी भी सब अंदर है पाली एक बंदर के पास 70 उसके पास एक ड्रॉप बचा है बागी किसी का ड्रॉप नहीं बचा है अभी यह राउंड में देखो हमारे पास पत्ते कितना खराबाते आठ्प आप एक भी जोकर नीए एक भी सीकेंस नीए आपाइसे टाइम पे लोग क्या करते हैं फ्रस्चेट होके गेम एक्जिट कर देते हैं आएसे टाइम पे गेम एक्जिट ना करो अभी देखो आप मैं कैसा सेक्वेंस बनाता हूँ कैसे बिना जोकर तो बहुoben है यह नहीं तो आप देखो आप मैं कैसा यह गेम जीतता हूँ अगर अगर आपको अच्छा लगा और गरका यह जो मैं आभी खेलने वाला हूँ अगर आपको मेरा गेम प्ले अच्छा लगा तो आप लाइक करना ज़रूर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना तो अभी देखो आप मेरे पास बीना जोकर के मैं कैसा यह गेम जीतता हूँ कि एक जोकर आया अभी हमारे पास प्डाव मेरे अभी प्योर सिक्वेंस नहीं है ठीक है ने कोई इसले होट फिका हूँ कोई ने याद रखने इसने स्पेड ऑफ कींग फेक है हम कींग भी फेक सकते ठीक है लेकिन पहले हम कुईन को फेक हेंगे क्योंकि हमारा डबल ता कुईन उसने नहीं उटाया था जो हाट अफ कुईन है सब क्लोस देक्ट से कार्ड उटाया है इसका मतलब ठीक चल रहा है जिस टाइम सब ओपन डेक्ट से कार्ड उटाना शूरु करेंगे तो हमेशा आद रखना जिसने एक दो बार ओपन डेक्ट से कार्ड उटाया है मेभी उसका वो क्लोजर है डिक्लेर के लिए यहां पर देखो डाइमन ऑफ एट आया है बड़ हमारे लिए यूज का नहीं है और यहां पर हम क्लोजर से कार्ड उटा है जहां पर में को फोर ओफ आट आ जाता है तो हम उसको प्यॉर सिकेंज बना लगते हैं अब यहां पर देखो आप मेरे पास मैंने बड़े पट्थे हैं मैं सबसे पहले निकालना और पहली बात थो हम्रों सिर्फ 12 पॉइंट्स बचे 12 पॉइंट्स के अंदर हमें यह गेम जीतना है या तो फिर सामने वाले को देना है 12 पॉइंट्स के अंदर तो मैं यहां पर घड़ी घड़ी चेक करते रहता हूं कि कौन क्या फेक रहा है अभी भी हम किंग फेक सकते हैं तीक है देखो यहां पर मैं फॉर का सेट भी मना सकता हूं अब पॉइंट कितना बचा है अब पॉइंट कितना बचा है जे चैट जो 10 का है और यहां पर जो मिर पास डबल फॉर और फाइव पैज आप मेरे पास हमें यहां पर बचा है हमारे पार टोटल थर्टीन ट्वेंटी थ्री पॉइंट्स अभी भी हम यहां से आउट हो सकते देखते हैं और कैसे काड आते हैं कैसे अभी उसने open deck से उठाया नहीं उठाया यह सब आप हमेशे check करो कौन open deck से पर अभी हमरे पर स्वाइस ही नहीं हम यह पर कुछ नहीं कर सकते हैं हम खाली हमारे जो right काड की need थे अगर वो काड डो बर जा चुक है तो आपको काड की need नहीं है तो यहां पर मैं इसको उठा लेता हूँ ताकि मैं four card बना सकतूं और यहां पर मैं points नीचे ला सकूं अभी यहां पर हमारे पास कितने points बचे है 8 और 5 13 अभी भी हम points से बल में नहीं है अभी भी हम हार सकते हैं तो हम हैं और points कम करना है देखो भी यहां पर आया है heart of ace जो हमेरे पर यूज के लिए नहीं है और spade of king आया है तो king हम fake सकते हैं क्योंकि मुझे पता है king की उसको need नहीं है तो इसलिए हम fake दे थे king अगर मैं यहां पर points कम करना चाहूँ तो मैं देखो यहां पर 4 और 5 को use कर सकता हो joker के साथ और यहां पर हमारे points कम हो जाएगे right कितने points कम हो गए हम यहां पर 8 and 3 11 points हो गए मतलब हम game में हैं अभी अगर किसी ने अभी show मार भी दिया तो हम भार नहीं होएंगे right और यह वह हो जाता है सामने वाला बंदा show मारते थे और हम 99 points तक पहुच जाते अभी भी कुछ लोग सोचेंगे अभी 99 points पे पहुच गया अभी मिदम है देखो यहां पर मैं सोचेंगे कि exit कर दो लें नहीं करना है अभी यहां पर देखो मैंने split मांगा पत उस बंदे ने split नहीं दिया क्योंकि उसके पास और एक drop बचा हुआ है 70 पे वह तो और एक drop उसकर सकता है और हम दोनों यहां पर देखो वह बंदा 89 पर है और मैं 99 पट मैं बस अब मैं यह चाता हूँ कि जो तुशार करके जो बंदा है वो 70 पर वह अगर इस गेम को खेल ले तो हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी कि लिक पट यहां पर हमरे अच्छे काड़ आ जाते हैं अच्छे मतलब बहुत ही अच्छे अभी देखो हमरे एक भी राउंड में अब मैं सामने लेको कौन सा पत्ता लूँ तो यह भी चीज मुझे ध्यान में रखनी है अभी देखो मैं 9 इसलिए फेक रहा हूँ क्योंकि 9 अभी मुझे यूज नहीं है और मैं छोटे पत्ते अपने पास रखूँगा बड़े पत् नहीं फेकना है नाइन का कोई भी बत्ता है हमें उसको नहीं फेकना है अगर देखो है यहां वे इसमें 6 फेक है तो यह 6 हमें जरूरत है बट वो ड्रॉब परेगा तो आहां देखो उसने ड्रॉब कर दे और हमने आपे 6 उटा ले दे अभी मैंने 9 फेक आता अब मैं सोच दो जोकर के साथ और मैं यहां पर शो मार देता हूं अब मैं देखना चाहता है कि वह बंदा कितने पॉइंट से हार गया देखो वह बंदा विचारा 67 पॉइंट से हार गया जबकि उसने हाट आफ नाइन उठा था उसका सिक्वेंस भी ने था तो उसने क्यों उठाया उसक कोई गेम अच्छा लगा हूँ दोस्क तो प्लीज लाइक और सक्सक्राइब ऐसे गेम प्ले में लाता रहूँ है थैंक्यू